दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। दोस्तों शुक्रदेव 30 मई 2023 को राशि परिवर्तन करके कर्क राशि में प्रवेश करने वाले हैं। कर्क राशि में मंगल के साथ में युति बना करके इनका गोचर होगा, गोचर चलेगा 6 जुलाई 2023 तक। लगभग 36 दिन का समय रहेगा जब ये गोचर करेंगे कर्क राशि में। किस प्रकार की स्थिति शुक्रदेव बनाएंगे आपके लिए हम जानेंगे। लग्जरी के कारक शुक्र, प्रेम के कारक शुक्र, आकर्षण के कारक शुक्र, मैनेजमेंट के कारक शुक्र, आर्थिक स्थिति के कारक शुक्र आपके लिए किस प्रकार की स्थिति बनाने वाले हैं और आपको क्या कुछ देने वाले हैं, ये हम जानेंगे शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव में। सबसे पहले आपको बता दें, यह राशिफल, यह गोचर फल चंद्र राशि यानी आपकी कुंडली वाली राशि के अनुसार होता है, तो उसी के अनुसार इस लव यानी कि शुक्र राशि परिवर्तन के वीडियो को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव जाने उससे पूर्व आपको बता दें कि यह परिवर्तन सबसे ज़्यादा खास बनने वाला है। इस परिवर्तन में मंगल के साथ में शुक्र का होना महालक्ष्मी योग का भी निर्माण कर देता है, और क्योंकि मंगल की स्थिति नीचगत है, नीच राशि में है, तो इसलिए एक सबसे बड़ा प्रभाव ये भी देखने को मिलेगा कि जो इसमें बहुत ज़्यादा योग आपने देखा होगा और एस्ट्रोलॉजिकली सुना भी होगा बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर से कि ये मंगल शुक्र का योग महालक्ष्मी योग के साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा व्यभिचारी योग, क्योंकि व्यभिचारी योग भी कहते हैं, व्यभिचार बहुत ज़्यादा करवाता है। लेकिन जब मंगल नीच का होता है तो व्यभिचार कम और धनागम बहुत होता है इस योग में, मतलब धन की स्थिति बहुत बेहतर होती है। तो आखिर जानेंगे किसके लिए धन धनागम की स्थिति बनाएगा, किसके लिए बेहतर स्थिति बनाएगा और क्या कुछ बनाएगा, ये हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों, शुक्र का यह राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत ज़्यादा खास है। आपको मकान का सुख देगा, मकान इत्यादि बना पाएंगे। मकान बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आप शुरुआत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि आपको इतना धन मिलेगा। आप पैसे की वजह से अगर मकान को थोड़ा डिले कर रहे हैं मकान बनाना या खरीदने में, ऐसी कोई चिंता है तो छोड़ दीजिए, क्योंकि वो चिंता आपकी दूर हो जाएगी। धनागम की स्थिति बनेगी। अगर बिजनेस व्यापार में तो बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति बनेगी, और अगर जॉब इत्यादि करते हैं और लोन लेकर के भी बनाना चाहते हैं तो वो भी इच्छा आपकी पूरी होगी। बहुत अधिक मात्रा में चांस है कि आपके पार्टनर भी आपको इस चीज़ में बहुत सपोर्ट करेंगे, तो आपकी किस्मत से ज़्यादा आपके पार्टनर की किस्मत इसमें काम आएगी और आप मकान, वाहन इत्यादि ले पाएंगे।
राजनीतिज्ञ हैं, राजनीति में उच्च सफलता प्राप्त होगी और प्रॉपर्टी से संबंधित काम करते हैं, प्रॉपर्टी का काम बहुत खराब चल रहा है मंगल की नीच की वजह से, तो ऐसी स्थिति में आप बहुत अधिक चांस हैं कि आपका अगर पैसा फंसा हुआ है वो पैसा रिकवर हो जाए और आपकी प्रॉपर्टी सेल होने लगे, प्रॉपर्टी का काम है तो अच्छा चलने लगे। फिर दूसरी स्थिति है कि आपके कार्य क्षेत्र में, आपके करियर में भी बहुत उच्च स्थितियां दिख रही हैं, उच्च सफलता के योग बन रहे हैं। करियर में भी अगर मैनेजमेंट से संबंधित या फाइनेंस मैनेजर इत्यादि हैं, फाइनेंस से संबंधित काम है, तो आप ये समझ लीजिए कि आपके लिए बहुत अच्छा समय है। और बैंक सेक्टर में है, मतलब बैंकिंग इत्यादि का काम करते हैं, बैंक मैनेजर हैं, वहाँ पर आपके लिए और ज़्यादा बेहतर समय होने वाला है, यहाँ तक कि आपके प्रमोशन के भी योग बन रहे हैं। दूसरी स्थिति, आप सब, आप अगर आपका काम विदेश से संबंधित है तो आपको वहाँ पर भी बहुत लाभ होगा। लेकिन शुक्र की इस स्थिति की वजह से आपको हो सकता है कि Love Life में थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़े। पार्टनर हो सकता है कि आपकी वो इच्छा पूरी न करे जो आप चाहता, चाहते हो। और यहाँ के शुक्र बहुत ज़्यादा व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति पर आकर्षित होना, किसी भी व्यक्ति पर आकर्षित हो जाना, ये भी बहुत करवाते हैं। तो इस चीज़ से भी आपको बचना है कि बहुत जल्दी आपको किसी पे आकर्षित नहीं होना है। और ख़ास करके अगर वो व्यक्ति मैरिड हो तब तो आपको बिल्कुल भी नहीं होना, उस चीज़ से बचना है, वहाँ पर आप बहुत बुरे फंस सकते हैं। शुक्र की इस स्थिति में धन लाभ अधिक मात्रा में होता है, इसमें कोई संदेह नहीं। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए देखा जाए तो शुक्र का यह राशि परिवर्तन आलस इत्यादि आपको बहुत आएगा, आलसी बहुत बन जाएंगे। और सबसे अधिक मात्रा में वृषभ राशि वालों आपकी मेहनत का जो फल है वो आपको मिलेगा। मेहनत जो पहले की थी, जो रुका हुआ फल है वो आपको मिलेगा, वो आपके लिए अच्छा लाभ है। लेकिन आपको आलस से बचना है, क्योंकि आलस आपका सबसे बड़ा शत्रु होगा इस पूरे गोचर में। शुक्र के इस राशि परिवर्तन से आपकी Love Life में भी ये दिक्कतें बहुत ज़्यादा परेशान कर देंगी कि आप दोनों में भरोसे की बहुत कमी होगी, भरोसा नहीं कर पाएंगे इस गोचर की वजह से। शुक्र के गोचर की वजह से प्रमोशन के योग बन रहे हैं या ट्रांसफ़र के योग भी बन रहे हैं मंगल शुक्र की युति की वजह से। ये बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति आपके लिए बना सकती है अगर आप बिजनेस व्यापार करते हैं। बिजनेस व्यापार में बहुत लाभ ये दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, शुक्र का गोचर आपको धन लाभ ही देगा और ऐसी स्थिति में आपको मंगल बहुत ज़्यादा सहायक बन जाएंगे और धन की स्थिति बहुत बेहतर बनाते जाएंगे। यहाँ पर अगर आपका एक्स्ट्रा फेयर है तो वो आपके लिए हानिकारक हो सकता है, आपको नुकसान दे सकता है। और उसमें अगर इमोशनल है तो ज़्यादा परेशानी होगी, अगर इमोशनल नहीं है तो ऐसी कोई खास परेशानी नहीं होगी। आपको अचानक से कई बड़े ऑफर मिल सकते हैं, कई बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, क्योंकि आप अगर मॉडलिंग के क्षेत्र में काम करते हैं, मॉडल इत्यादि हैं, तो आपको बहुत विशेष लाभ मिलने वाला है, कई बड़े ऑफर मिलने वाले हैं। आर्टिस्ट हैं तो बड़े ऑफर मिलने वाले हैं। और ख़ास करके आप ओटीटी प्लेटफॉर्म इत्यादि पर कोई एक्टर हैं और ऐसे एक्टर हैं जो खास करके ओटीटी फिल्म जैसे बनती हैं उस तरीके के एक्टर हैं, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा समय रहने वाला है। शेयर मार्केट में अगर निवेश किया था, वो निवेश आपका नुकसान में था, तो अब वो फ़ायदे में जाने लगेगा। लेकिन इसमें जल्दबाजी नहीं करी, नहीं करिएगा कि फ़ायदे में जाते ही आप उसे कहीं से भी प्रॉफिट बनाने लगें या कुछ भी ऐसा करने लगें। आप थोड़ा सा और रिस्क लीजिएगा और थोड़ा सा सब्र रखिएगा तो आपको ज़्यादा लाभ हो सकेगा। शुक्र के इस गोचर से आपको सबसे अधिक मात्रा में इस चीज़ से सावधान रहना है कि आपकी फैमिली में ही या आपके कुछ अपने ही आपको नुकसान कर सकते हैं या आपसे फ़ायदा उठा सकते हैं, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, शुक्र का यह परिवर्तन आपको बहुत ज़्यादा अपने ऊपर खर्चे करने के लिए कहेगा। बहुत खर्चे आप करेंगे, अपने ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है और बहुत ध्यान देंगे भी। मैरिड लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी क्योंकि शुक्र तो अच्छी करेगा, लेकिन मंगल की स्थिति से खराब चल रही है। कुछ बेहतरीन स्थितियां निश्चित रूप से बनेंगी मैरिड लाइफ में। और दूसरी सबसे बड़ी स्थिति आपके धन लाभ की बन रही है, पार्टनरशिप के व्यापार में अधिक मात्रा में लाभ होगा। आप ये देखेंगे कि अगर आपका लग्जरी लाइफ से संबंधित बिजनेस है, आप लग्जरी प्रोडक्ट का बिजनेस है, ब्यूटी पार्लर इत्यादि खोलना चाहते हैं, ब्यूटी पार्लर या ब्यूटी प्रोडक्ट से संबंधित बिजनेस है, अंडरगारमेंट से संबंधित बिजनेस है या गारमेंट्स का बिजनेस है, तो वो बहुत अच्छा चलने वाला है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, आपके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा खर्चे की बन रही हैं, खर्चा ही खर्चा होगा और बीमारियों में ज़्यादा खर्चा हो सकता है और हो सकता है कि किसी महिला की वजह से भी खर्चा हो। आपको अपोजिट, खास करके अगर आप महिला हैं तो पुरुष से सावधान रहें, पुरुष हैं तो महिला से सावधान रहें। खास करके ऐसे में जहां एज गैप बहुत ज़्यादा है, ऐसे में आपको रिलेशनशिप में बहुत सावधानी रखनी चाहिए, ये आपके लिए हानिप्रद हो सकता है। मतलब रिलेशनशिप तो नहीं कहेंगे इसे, अभी वर्तमान में जो आपको कोई अट्रैक्ट करे और आपके पास आए उससे आपको सावधान रहना है। थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम भी परेशान कर सकती है, तो थर्ड पार्टी से भी सावधान रहना है। विशेष रूप से आपको यहाँ पर कर्ज लेने से बचना है और कर्ज देने से भी बचना है। पैसे का लेन देन खतरनाक हो सकता है, नुकसानदायक हो सकता है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की धन लाभ बहुत होगा और हर प्रकार से लाभ ही लाभ होगा, बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी। अगर जॉब इत्यादि की तलाश कर रहे हैं तो जॉब मिल जाएगी आपके। अगर बच्चे की प्लानिंग कर रहे हैं, बच्चों की प्लानिंग कर रहे हैं तो वो आपका प्लान बहुत अच्छा होगा और ये समय आपके लिए बहुत खास रहेगा। आपको संतति प्राप्त हो सकती है और उसके साथ साथ आपको Love Life में भी स्थितियां काफ़ी बेहतरीन स्थितियां देखने को मिलेंगी। बहुत विशेष स्थितियां इस पूरे गोचर काल में आपके एक्स्ट्रा फायर की रहेंगी, वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। पार्टनर के साथ में संबंध बहुत अच्छे होंगे। शुक्र के इस परिवर्तन से धन लाभ, प्रमोशन, ट्रांसफ़र इत्यादि की स्थितियां भी अच्छी दिख रही हैं। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों देखा जाए तो आपके लिए शुक्र का यह गोचर धन लाभ अधिक मात्रा में कराने वाला है, करियर में उच्च सफलता दिलाने वाला है। अगर आप महिला हैं तो विशेष रूप से आपको लाभ होने वाला है। अगर आप अधिकारी बनना चाहते हैं, अधिकारी इत्यादि के लिए कोई प्रिपेयर कर रहे हैं, कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो वहाँ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा धन लाभ की स्थितियाँ बन रही हैं। और विशेष रूप से प्रॉपर्टी का काम करते हैं, प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं, अधिकारी हैं, वहाँ पर आपको धन लाभ की स्थितियाँ बहुत अधिक मात्रा में बन रही हैं। किसी भी अगर बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो उसमें आपको बहुत बड़ा लाभ देखने को मिल सकता है, उम्मीद से ज़्यादा आपको लाभ हो सकता है। इसमें इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपके फैमिली में किसी की तबीयत इत्यादि ज़्यादा ख़राब रह सकती है, तो आपको उसकी लापरवाही नहीं करनी है और उनका ध्यान रखना है। खास करके पेरेंट्स में ही ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, यानी कि माता पिता में ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, उनके हेल्थ में दिक्कत हो सकती है। शुगर इत्यादि का अगर पेशेंट खुद हैं तो वहाँ पर आपको भी दिक्कत हो सकती है, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, शुक्र का यह परिवर्तन माला माल बनाएगा आपको, निश्चित रूप से बहुत धन लाभ देगा और प्रमोशन, ट्रांसफ़र की उन्नति के योग बहुत ज़्यादा बन रहे हैं। और सबसे ज़्यादा आपके लिए जो आपका आलस है वो भाग जाएगा, वो दूर हो जाएगा। ट्रांसफ़र प्रमोशन के साथ साथ आपके लिए भी योग बन रहे हैं कि आपको शादी का कमिटमेंट या सीरियस कमिटमेंट आपको दे सकते हैं पार्टनर। मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा गिफ्ट देंगे, बहुत खुश रखेंगे आपके पार्टनर आपको। तो ये स्थिति बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छी बन रही है। अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, शुक्र परिवर्तन से आपको जो नुकसान होंगे वो एक्स्ट्रा फेयर इत्यादि से नुकसान होंगे। एक्स्ट्रा फेयर में मैरिड लाइफ बर्बाद हो जाए वो नुकसान होंगे और बहुत अपनी अच्छी अच्छी चीज़ें खो दें आप, वो चीज़ आपका नुकसान होगा। लेकिन आपको धन लाभ होगा। मार्केटिंग फील्ड में या कोई भी मॉडलिंग के क्षेत्र में मॉडल हैं तो वहाँ पर आपके लिए बहुत लाभ की स्थितियाँ बनेंगी। गारमेंट से संबंधित बिजनेस है तो वहाँ पर बहुत अच्छी स्थितियाँ बनेंगी।
सिनेमा जगत से कोई भी किसी प्रकार का कार्य करते हैं या खेल जगत से कोई भी, मनोरंजन जगत से कोई भी कार्य करते हैं तो आपको बहुत लाभ ही लाभ मिलेगा, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों, शुक्र परिवर्तन से आपकी मैरिड लाइफ में स्थितियां थोड़ी ठीक होंगी, लेकिन मंगल की वजह से बहुत ज़्यादा ठीक नहीं हो पाएंगी। वाणी पर नियंत्रण रखें और शुक्र के गोचर का लाभ आपको पार्टनरशिप के व्यापार में बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलेगा। विशेष रूप से करियर में उन्नति के योग बन रहे हैं और करियर भी अगर फाइनेंस से संबंधित है तो, और विशेष रूप से आपको IT sector में भी लाभ देखने को मिलेगा। इस गोचर काल में आर्टिस्ट हैं या संगीतज्ञ हैं, संगीत के क्षेत्र से हैं, म्यूजिक इत्यादि के क्षेत्र से हैं, तो वहाँ पर भी आपको बहुत लाभ देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर आपके लिए स्थितियाँ ये भी खास बन जाती हैं कि विदेश यात्रा के योग भी बन रहे हैं, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, यह परिवर्तन आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक रहेगा। खास करके अपने पार्टनर से सावधान रहें या किसी भी अपोजिट सेक्स से आप सावधान रहें। मेल हैं तो फीमेल से सावधान रहें, फीमेल हैं तो मेल से सावधान रहें और ख़ास करके महिलाएं ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती हैं। महिलाएं तो महिला से ज़रूर सावधान रहें। विशेष रूप से आपके लिए देखा जाए तो स्थितियां खर्चों की बहुत बन रही हैं, खर्चे बहुत होंगे, कर्ज में जा सकते हैं और अकारण बहुत परेशानियां भी आपको परेशान कर सकती हैं। Love लाइफ में भी बहुत ज़्यादा थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है और विशेष रूप से आपको विदेश अगर जा रहे हैं, विदेश यात्रा हो जाती इस बीच में, तो बहुत ज़्यादा उसमें परेशानी नज़र आएगी और परेशान हो जाएंगे। आर्थिक स्थिति खराब होने की वजह से भी परेशान हो जाएंगे, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों, शुक्र के इस परिवर्तन से आपकी Love लाइफ काफ़ी ठीक होगी और बहुत बड़ा बदलाव आपकी Love लाइफ में देखा जाएगा। विशेष रूप से आपको वैसे तो यहाँ पर स्थितियाँ शत्रु राशि के शुक्र हैं, लेकिन फिर भी आपके लिए धन लाभ की बन रही हैं और बहुत ज़्यादा आपको लालच नहीं करना है, इस चीज़ में थोड़ी सी आपको सावधानी रखनी है। लालच आपको शायद हो सकता है नुकसान दे सकता है, रिस्क लीजिए लेकिन लालच में मत, इतना लालच मत कीजिए कि हद हो जाए। विशेष मात्रा में आपकी शिक्षा की स्थितियाँ बहुत बेहतर होंगी और अगर आपकी पढ़ाई फाइनेंस से संबंधित है, सीए इत्यादि हैं, सीए की पढ़ाई कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छा समय रहने वाला है। करियर भी आपका अगर फाइनेंस से संबंधित तो बहुत अच्छा जाएगा। कला के क्षेत्र में वहाँ पर भी अच्छी स्थिति कर पाएंगे। तो दोस्तों, यह था शुक्र का राशि परिवर्तन प्रभाव। यह राशिफल आपको कैसा लगा ये वीडियो में बताइए, कमेंट कमेंट करके बताइए और वीडियो अगर पसंद आई इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।